नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं दोस्तों? गाइस आज फिर वन लाइनर वीडियो के साथ उपस्थित हूँ। वन लाइनर वीडियो जहाँ तक अंदाज़ा में है या आप लोगों को भी लगता होगा, मुझे तो बट लगता है कि वन लाइनर याद करने के लिए आसान होता है थोड़ा सा, और यही वन लाइनर का मुझे फ़ायदा लगता है। वन लाइनर आप लोगों के लिए थोड़ा सा ईजी होना चाहिए, क्योंकि कॉपी पेन लेकर के आप एक इम्पोर्टेंट नोट्स बना सकते हैं। अगर कॉपी पेन नहीं है तो तुरंत उठाइए और शुरुआत हो जाए करिए। वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए। अगर आप नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और शुरुआत करते हैं वीडियो की। क्लासिफिकेशन शब्द किस भाषा से उत्पत्ति हुई? लैटिन भाषा से। इंडेक्स शब्द की उत्पत्ति हुई है लैटिन भाषा से। डिक्शनरी शब्द की उत्पत्ति हुई है लैटिन भाषा से। ग्लोजरी शब्द की उत्पत्ति भी दोस्तों लैटिन भाषा से हुई है, थोड़ा सा चेंज हो गया है। इंसाइक्लोपीडिया शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ग्रीक भाषा से हुई है। फिर वापस लैटिन भाषा। कम्युनिकेशन शब्द, थिजोरस शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा से हुई है। बिब्लियोग्राफी शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा से हुई है। और निमोनिक शब्द की उत्पत्ति भी ग्रीक भाषा से ही हुई है। डीडीसी में तालिका में प्रजाति सजातीय राष्ट्रीय समूह का निर्माण है टेबल नंबर फाइव में। दोस्तों जुकाम बहुत बुरी तरह से लगा हुआ है, वीडियो इंपॉर्टेंट डिमांड है आप लोगों की, तो वीडियो देना मजबूरी भी है, ज़रूरी भी है। जुकाम की परवाह नहीं करते हैं और साथ में साथ चलते हैं आगे वीडियो की तरफ। और क्लासीफाइड कैटलॉग कोड का पूरा नाम सी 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 शॉर्ट में है, पूरा नाम क्लासीफाइड कैटलॉग कोड है। क्लासीफाइड कैटलॉग में तीन लेखक द्वारा लिखित ग्रंथ किस लेखक के नाम के अंतर्गत एंट्री बनेगी? तो प्रथम लेखक से। क्लासीफाइड कैटलॉग कोड में अध्याय हेतु बनाए जाने वाली प्रविष्टियां कहलाती हैं अंतर्विषयी या क्रॉस रेफरेंस एंट्री कहलाती हैं। क्लासीफाइड कैटलॉग कोड का पांचवा संस्करण किस भाग या लेखकीय द्वंद्व से संबंधित है? जी से। और क्लासीफाइड कैटलॉग कोड के अनुसार निर्मित वर्ग सूची वर्गीकृत भाग में मुख्य प्रविष्टि के अतिरिक्त किन प्रविष्टियों को सम्मिलित किया जाता है? तो यह अंतर्विषयी प्रविष्टि है। सी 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 के अनुसार वर्ग निर्देशित प्रविष्टियों का निर्माण किया जाता है वांछित कड़ी से। सी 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 के अनुसार वर्ग निर्देशित प्रविष्टियों को किस नाम से जाना जाता है? यह होती है वैश्लेषिक प्रविष्टि। वर्गीकृत सूची का पिता कहा जाता है डॉक्टर रंगनाथन को। सी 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 की सहायक प्रविष्टि में कितने अनुच्छेद को पेंसिल से लिखने का प्रावधान है? तो यह इंडेक्स अनुच्छेद को। वर्गीकृत सूची में मुख्यतः पार्ट कितने होते हैं? तो दो पार्ट होते हैं। वर्गीकृत सूची संहिता में दो भाग, वर्गीकृत अनु अनुवर्णिक कौन कौन सी प्रविष्टियां सहायक या इतर प्रविष्टियां एडिट एंट्री में बनाई जाती है? तो इसमें सी आर ई बनाई जाती है, सी आई बनाई जाती है, बी ई और सी आर आई ई प्रविष्टियां बनती है। ए सी आर टू के अंतर्गत ऐसे सम्मेलन कार्यवाही जो किसी व्यक्ति द्वारा संपादित हों उसको किसके शीर्षक के अंतर्गत बनाया जाएगा? तो हम यह सम्मेलन कार्यवाही शीर्षक के अंतर्गत उसको बनाएंगे।
ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अरुणाचल प्रदेश में सार्वजनिक पुस्तकालय अधिनियम पारित हुआ था 2009 में। मध्य प्रदेश में कब पारित हुआ तो अभी तक पारित नहीं है, विचाराधीन है। भारत में स्वतंत्रता पूर्व पुस्तकालय अधिनियम कहाँ पारित हुआ? कोल्हापुर में। भारत में स्वतंत्रता से पूर्व कोल्हापुर पुस्तकालय अधिनियम पारित हुआ था 1945 में। स्वतंत्रता के बाद, और प्रथम ध्यान से देखिए, प्रथम पुस्तकालय स्वतंत्रता के बाद किसके प्रयास से हुआ था? डॉक्टर रंगनाथन के। और कहाँ पारित हुआ था और कब पारित हुआ था? तो यह है भारत में प्रथम पुस्तकालय अधिनियम स्वतंत्र भारत में मद्रास में हुआ था। कब हुआ था? 1948 में हुआ था। मर्द ये हुआ था मद, ठीक है। रंगनाथन डॉक्टर के प्रयासों के द्वारा कितने राज्यों में अधिनियम पारित किया गया था? तो 15 राज्यों में अधिनियम पारित हुआ था। भारत के किस राज्य में सार्वजनिक अधिनियम नहीं बना परंतु उस राज्य में ऐसा पुस्तकालय अधिनियम है जो सार्वजनिक पुस्तकालय के अधिनियम जैसा ही कार्य करता ही है? पंजाब में। इस राज्य में पुस्तकालय उपकर भूमि कर के रूप में संग्रह किया जाता है तो कर्नाटक में किया जाता है। भारत के किस राज्य में सार्वजनिक पुस्तकालय अधिनियम सेवारत संस्थाओं हेतु स्वतंत्र रूप से अलग मंत्रालय द्वारा स्थापित किया गया है का प्रावधान है? तो ये पश्चिमी बंगाल इसका आंसर है। भारत के किस राज्य में शिक्षा विभाग का एक अलग से प्रकोष्ठ है? तो यह शिक्षा विभाग का अलग से प्रकोष्ठ है अरुणाचल प्रदेश। भारत में पुस्तकालय दिवस कब मनाया जाता है? तो 14 नवंबर को। भारत में पुस्तकालय दिवस कब से मनाया जाता है? 1968 से 14 नवंबर को मनाया जाता है। भारत में पुस्तकालय सप्ताह मनाया जाता है 14 से और 20 नवंबर को। भारत में पुस्तकालय सप्ताह कब से मनाया जा रहा है? तो 1968 से है। भारत में पुस्तकालय सप्ताह की जो शुरुआत थी किसने की थी? वह की थी I L A ने। और दोस्तों भारत में पुस्तकालय अध्यक्ष दिवस कब मनाया जाता है? 12 अगस्त को लाइब्रेरियंस डे इंडिया में मनाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके बाद जो है नेक्स्ट करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद सेंटर कहाँ स्थित है? तो यह डेल्फट में स्थित है। नई इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका कहाँ से प्रकाशित होता है? शिकागो से। और यूरोपियन केंद्र द्वारा वर्ल्ड ट्रांस इंडेक्स कहाँ से और कब से प्रकाशित हो रहा है? तो दोस्तों ये यूरोपियन अनुवाद जो है 1978 से प्रकाशित हो रहा है। अनुवाद बैंक की स्थापना के लिए सुझाव किसने दिया था? डॉक्टर रंगनाथन ने। Facts on file F O F निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत आता है? तो ये द्वितीयक स्रोत के अंतर्गत आता है, यानी कि secondary source of information facts on file. ज्ञान में संचार रैखिक मॉडल जो अरस्तु के संचार मॉडल पर आधारित है किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? सी ई सेनन वीवर के द्वारा। राष्ट्रीय ज्ञान आयोग किसकी अध्यक्षता में प्रारंभ किया गया था? सैम पित्रोदा या पिट्रोडा। मद्रास पुस्तकालय संघ 2020 में अध्यक्ष कौन थे इनके? के नित्यानंदम। और नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ग्रंथ को वर्गीकृत करने वाले को क्या कहते हैं? वर्गाकार कहते हैं, क्लासिफिकेशनिस्ट। और जो वर्गीकृत स्कीम का निर्माण करता है वह हमारा क्लासीफायर, हाँ गलत, ठीक है, क्लासिफिकेशनिस्ट होता है और क्लासीफायर होता है जो ग्रंथ को वर्गीकृत करता है। रेडियो एक्टिव ऑर्डिनल नोटेशन की स्थापना की थी ई जे कोट्स ने। अंकन वर्गीकरण का निर्माण नहीं करता परंतु उसे नष्ट कर सकता है, ये किसने कहा था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत पूछा जाता है। एच ई ब्लिस ने। विजिबल इंडेक्स का व्यापारिक नाम क्या है? कार्डेक्स। प्रेसिस की भूमिका में परिचालन सुनने के लिए होता है लोकेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कोमला का मुख्य इंसाइक्लोपीडिया किस भाषा का शब्द है? तो यह मॉडर्न लैटिन भाषा का है। इंसाइक्लोपीडिया किन दो शब्दों से मिलकर बना है? इनक्लोइस और पेडिया। इंसाइक्लोपीडिया कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। इंसाइक्लोपीडिया के दोनों प्रकार कौन कौन से? एक होता है सामान्य और एक होता है विशिष्ट। इंसाइक्लोपीडिया किस प्रकार का, इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका किस प्रकार का शब्दकोश है? तो ये हमारा सामान्य शब्दकोश है। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका को पुस्तकालय के किस भाग में रखा जाता है? संदर्भ विभाग में। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका क्या है? तो यह संदर्भ स्रोत है, इसलिए संदर्भ विभाग में रखा जाता है, है ना। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का प्रथम संस्करण कितने खंडों में प्रकाशित था? तीन खंडों में प्रकाशित था। और इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के प्रथम संस्करण के प्रकाशक पब्लिशर कौन थे? वो थे कॉलिन मैकफरकर। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का प्रथम संस्करण प्रकाशित हुआ था उन्नीस सौ अड़सठ से इकहत्तर तक। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका चौदह खंडों तक कितने भाग थे? तो दोस्तों जब चौदह खंडों में वो था तब उसके तीन भाग थे। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के तीन खंड कौन कौन से थे? माइक्रोपीडिया, माइक्रोपीडिया और प्रोपीडिया। माइक्रोपीडिया में क्या होता है कि दोस्तों प्रोपीडिया इसका इंडेक्स होता है, जिस और एक पार्ट में शॉर्ट में सूचना दी जाती है और एक पार्ट में उसमें दी जाती है और डिटेल में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दिया जाता है। इंसाइक्लोपीडिया का स्कॉलर संस्करण कौन सा कहलाता है? तो ये नोवा संस्करण इसका इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का स्कॉलर संस्करण या एडिशन कहलाता है। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका कहाँ से प्रकाशित होता है? तो ये न्यूयॉर्क से प्रकाशित होता है। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका कब से प्रकाशित हो रहा है? तो उन्नीस सौ चौहत्तर से यह प्रकाशित हो रहा है। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का उन्नीस सौ चौहत्तर का संस्करण प्रकाशित हुआ था पंद्रहवें संस्करण के रूप में। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के पंद्रहवें संस्करण को रिवाइज कब किया गया था? तो उन्नीस सौ पिचासी में इसको रिवाइज किया गया था। और न्यू इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के पंद्रहवें संस्करण के कितने भाग थे? तो चार भाग थे उसके। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का अंतिम प्रिंट संस्करण कब था? तो दो हज़ार दस में इसका अंतिम प्रिंट संस्करण था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए।
जो पूछा जा सकता है कहीं भी। और इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका कितने वॉल्यूम में प्रकाशित हुआ था? तो यह बत्तीस वॉल्यूम में प्रकाशित हुआ था। न्यू इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का ब्रिटानिका ऐप कब लॉन्च किया गया? 2010 में। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का, का इलेक्ट्रॉनिक वर्जन कब आया था? 1990 में। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का ब्रिटानिका इंडेक्स प्रकाशित हुआ था उन्नीस सौ बानवे में। और इंसाइक्लोपीडिया सूचना का किस प्रकार का स्रोत है? तो दोस्तों द्वितीयक स्रोत है। किस प्रकार का है? द्वितीयक स्रोत। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का स्टैंडर्ड कौन सा है? तो इसका जो स्टैंडर्ड एडिशन है वह हमारा पंद्रहवां संस्करण है। एल ए का पूरा नाम क्या है? लाइब्रेरी एसोसिएशन। और ये कहाँ की एसोसिएशन है? तो दोस्तों ये इंग्लैंड या यूके की एसोसिएशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलिक के द्वारा दिए गए प्रबंध के कितने तत्व हैं? तो आठ तत्व हैं। पुस्तकालय में प्रलेखों के नवीनतम संग्रह प्रदर्शित करना कहलाता है C S. Encyclopedia of library and information science के संपादक मार्शल डेकर। अंतर्राष्ट्रीय सूचीकरण सिद्धांतों का सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो पेरिस में हुआ था। निधानियों का सूची निर्माण किस के रख रखाव के लिए किया जाता है? पुस्तकालय कर्मचारियों के लिए किया जाता है। पुस्तकालय के अर्जन कार्य के लिए सही क्रम क्या होगा? तो पुस्तक खरीदना, पुस्तक चयन करना, खरीदना, परिग्रहण करना, यानी पहले चयन करेंगे फिर खरीदेंगे, उसके बाद एक्सेसनिंग करेंगे। राजस्थान पुस्तकालय संघ के अध्यक्ष कौन रहे हैं? एस बसरुद्दीन। राजस्थान पुस्तकालय संघ के प्रथम अध्यक्ष रहे हैं। और डेटोनाइट स्वर्णिम पद्धति का सरलीकृत रूपांतरण है नेवार्क पद्धति। ई पाठशाला एक परियोजना है इन फिल्मनेट की। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक युक्ति जिसके द्वारा डिजिटल सूचना को एनालॉग सूचना में बदलने की विधि को कहते हैं मॉडेम, है ना। डी मॉड्यूलेटर, मॉड्यूलेटर मॉडेम का कार्य होता है। सूचना प्रवाह का सही क्रम है स्रोत, संदेश, चैनल और रिसीवर, उसके बाद आती है फीडबैक। कंप्यूटर में सबसे अधिक प्रयोग होने वाली युक्ति को क्या कहते हैं हम? यूडीसी कहते हैं। हम्म। बेसिक का पूरा नाम क्या है? Important, most important question. Basic पे दो तीन तरह से क्वेश्चन आते हैं। तो बेसिक का पूरा नाम है beginners all purpose symbolic instruction code. और बिब्लियोग्राफिक शब्द किस भाषा से लिया गया है? ग्रीक भाषा से लिया गया है। संदर्भ सेवा की अवधारणा किसके द्वारा दी गई थी? यह सैम्पल स्वेट ग्रीन के थ्रू। और इंडेक्स इंडिया रेफरेंस एनुअल किसका उदाहरण है? तो ये वार्षिक ग्रंथ का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस सी ब्रैडफोर्ड का नाम जुड़ा है बिखराव के सिद्धांत लॉ ऑफ स्कैटरिंग से।
फोनिक शेड्यूल किसका भाग होता है? तो फोनिक शेड्यूल हमारा यूडीसी का पार्ट है। कोडन का संबंध यह कब विकसित हुआ था? कोडन उन्नीस सौ तिरपन में विकसित हुआ था। कोडेन को किसने विकसित किया था? तो यह चार्ल्स बिशप ने किया था। कोडेन को किस मानक के तहत विकसित किया गया था? तो यह किया गया था ए एस टी एम मानक दो हज़ार पचास, सॉरी, दो सौ पचास के तहत। कोडन में कितने अंक होते हैं? तो छः अंक होते हैं। और मेटा डेटा में आता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसको ध्यान से देखते ही। कोडन किस तरह के अक्षरों का प्रयोग किया जाता है? तो अंग्रेजी के बड़े अक्षरों का प्रयोग किया जाता है। सर्वप्रथम चार्ल्स बिशप ने उन्नीस सौ तिरपन में कोडेन के कितने अंक बताए थे? तो चार अंक बताए थे। ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, स्टार्टिंग में चार अंक बताए थे और यह फिलहाल छः अंक है। उन्नीस सौ इकसठ में एल ई कूट सील ने कोडन को अंक दिए थे पाँच अंक। ए सी एस ने कोडेन को कितने अंकों का बनाया? तो छः अंकों का बनाया है। A C S U S A coden को कब से प्रकाशित कर रहा है? तो उन्नीस सौ पचहत्तर से कर रहा है। A C S U S A का पूरा नाम क्या है? Chemical abstract service. Coden का संबंध किससे होता है? हमारा सीरियल से होता है। कोडेन के पहले पांच अंक किससे संबंधित होते हैं? प्रकाशन और शीर्षक से। कोडेन का एक अंतिम अंक किससे संबंधित होता है? चेक डिजिट से। कोडेन अंक सीरियल प्रकाशनों में कहाँ लिखा जाता है? तो यह कवर पेज पर लिखा जाता है। ठीक है दोस्तों, डीडीसी का हिंदी में नाम क्या है? तो उसको दशमलव वर्गीकरण हिंदी में कहते हैं, इंग्लिश में डीवी डेसिमल क्लासिफिकेशन कहते हैं। डीडीसी का विकास कब हुआ था? अट्ठारह सौ तिहत्तर में। डीडीसी का प्रथम संस्करण आया था अट्ठारह सौ छिहत्तर में। डीडीसी के प्रथम संस्करण के संपादक कौन थे? तो जैसा कि नाम से ही उसके, तो मेलविल डीवी थे। जावेट कोड की स्थापना कब हुई थी? तो अट्ठारह सौ बावन में। रूल्स फॉर डिक्शनरी कैटलॉग की शुरुआत हुई थी हमारी अट्ठारह सौ छिहत्तर में। लाइब्रेरी ऑफ सब्जेक्ट हेडिंग की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ अट्ठानवे में। एंग्लो अमेरिकन कैटलॉगिंग कोड उन्नीस सौ आठ, क्लासिफाइड कैटलॉग कोड उन्नीस सौ इकतीस। और friends, classified catalogue code, library of subject heading की शुरुआत हुई अट्ठारह सौ अट्ठानवे में। एंग्लो अमेरिकन कैटलॉगिंग कोड की शुरुआत उन्नीस सौ आठ में। क्लासिफाइड कैटलॉग कोड की शुरुआत उन्नीस सौ चौंतीस। अमेरिकन लाइब्रेरी एसोसिएशन प्रसूचीकरण कोड, उसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ उनचास में। एंग्लो अमेरिकन कैटलॉगिंग रूल्स प्रसूची कोड की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ सड़सठ में। एंग्लो अमेरिकन कैटलॉगिंग रूल्स टू प्रस्तुतिकरण कोड की प्रस्तुति उन्नीस सौ अठहत्तर यानी कि A C R two. Resource and description access R D A कब आया था? दो हज़ार दस में। संसाधन तथा विवरण पहुंच प्रसूचीकरण कोड कब विकसित हुआ था? दो हज़ार दस में। I S B D का प्रकाशन होने का वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर। I S B D M material उन्नीस सौ इकहत्तर। I S B D G संबंध उन्नीस सौ चौहत्तर से है। और कैटलॉग किस भाषा के शब्द से बना है? तो ये ग्रीक भाषा के शब्द से कैटलॉग शब्द की उत्पत्ति हुई है। सचल या मोबाइल पुस्तकालय के लिए रंगनाथन ने क्या शब्द प्रयोग किया था? वो किया था लाइब्रेरी ऑन व्हील्स या पहियों पर पुस्तकालय। वह भारत में कौन सी संस्था है जो पुस्तकालय विज्ञान पर पाठ्यक्रम है तो केवल महिलाओं के लिए है? तो ये एस एन डी टी महिला महाविद्यालय मुंबई और I T college Lucknow. Bharat में संस्था कौन सी है जो विशेष पुस्तकालयों के लिए सूचना विज्ञान की शिक्षा उपलब्ध कराती है? तो डी आर टी सी बेंगलोर और इंस्टॉक दिल्ली। डॉक्टर रंगनाथन को नेशनल रिसर्च प्रोफेसर पद कब प्राप्त हुआ था? किस सन में हुआ था? उन्नीस सौ पैंसठ में। डॉक्टर रंगनाथन को पुस्तकालय विज्ञान का राष्ट्रीय प्राध्यापक कब नियुक्त किया गया था? किस शिक्षा मंत्री के द्वारा किया गया था? तो यह है उन्नीस सौ पैंसठ में मोहम्मद अली कुरियम कांगला के द्वारा किया गया था। डॉक्टर रंगनाथन कब से कब तक I L A के अध्यक्ष रहे? तो उन्नीस सौ चौवालीस से उन्नीस सौ तिरपन तक डॉक्टर रंगनाथन I L A के प्रेसिडेंट रहे हैं। I L A की संघ की सदस्य संख्या है इफ्ला, कोमला और यूनेस्को। आइसलिक किसके सहयोग के साथ काम करती है? तो निषाद के साथ। I L A की स्थापना कब हुई थी? तेरह सितंबर उन्नीस सौ तैंतीस को। I L A की स्थापना किसने की थी? ए सी वुलनर और एम ओ थॉमस ने किया था। I L A के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो एम ओ थॉमस थे। I L A का वर्तमान में अध्यक्ष कौन है तथा इसका महासचिव D B Kumbhar, O N Chaubey. तो दोस्तों ये चेंज होते रहते हैं। गिला की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तैंतीस में। गिला का पूरा नाम क्या है? Government of Indian library association. और इसकी स्थापना कब हुई थी? शिमला, हिमाचल प्रदेश में इसकी स्थापना हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजस्थान लोगों के लिए। तो दोस्तों आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है। राजस्थान टेक्निकल लाइब्रेरी एसोसिएशन की स्थापना हुई थी दो हज़ार दस में। राजस्थान टेक्निकल लाइब्रेरी एसोसिएशन कहाँ स्थित है? जयपुर में। ज्ञान भंडार लाइब्रेरी कहाँ स्थित है? जैसलमेर में। ज्ञान भंडार लाइब्रेरी की स्थापना हुई थी पंद्रह सौ एडी में। ज्ञान भंडार लाइब्रेरी की स्थापना किसने की थी? जीन भद्र सरी ने। भूमिगत लाइब्रेरी कहाँ स्थित है? जैसलमेर के भदौरिया गांव में। भूमिगत लाइब्रेरी की स्थापना किसने की थी? हरिवंश निर्मल ने। भूमिगत लाइब्रेरी का संचालन कौन करता है? जगदम्बा सेवा समिति इसकी करती है। तथा कुंजरू लाइब्रेरी कहाँ स्थित है? यह उदयपुर में स्थित है। कुंजरू लाइब्रेरी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? उसकी स्थापना हुई थी सात अक्टूबर उन्नीस सौ तिहत्तर को। कुंजरू लाइब्रेरी की स्थापना किसके प्रयासों से हुई थी? तो यह मोहन सिंह मेहता के प्रयासों से हुई थी। और राजस्थान की सबसे बड़ी इलेक्ट्रॉनिक लाइब्रेरी कहाँ स्थित है? तो यह है HICOURT जयपुर में राजस्थान की सबसे बड़ी इलेक्ट्रॉनिक लाइब्रेरी है। आज के क्वेश्चन कैसे लगे बताइएगा। और फ्रेंड्स जल्दी दूसरी वीडियो एमसीक्यू की दूंगा। ऐसे चलता रहेगा कि एमसीक्यू एक आपका वन लाइनर, ताकि प्रैक्टिस दोनों रूप से आपकी होती रहे। ठीक है फ्रेंड्स, कमेंट्स करते रहिए और बेल आइकन अगर नहीं दबा तो ज़रूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन जल्दी ही आपको मिल जाए।